हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस नई वीडियो में जिसमें हम बात करने वाले हैं COMEDK के लास्ट राउंड कट ऑफ के बारे में। इसमें हम बात करेंगे टॉप कॉलेजेस की लास्ट राउंड की कट ऑफ के बारे में कि आपको किस रैंक पे कौन सा कॉलेज एंड कौन सी ब्रांच मिल सकती है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आरबी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग। इसमें आपका प्लेसमेंट की बात करेंगे तो हाईएस्ट पैकेज आपका 92 एल पी गया था एंड एवरेज की बात करें तो आपका 19 एल पी गया था। इसमें सबसे पहले बात करेंगे अगर आपकी रैंक 16,000 के आसपास है तो आपको राउंड थर्ड में आपको biotechnology RB college of engineering में मिल सकती है। वही बात करें अगर आपकी रैंक 14,000 के आसपास है तो आपको केमिकल इंजीनियरिंग जो है मोपो राउंड में आरबी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में मिल सकती है। अगर वही आपकी रैंक 17,000 के आसपास है तो आपको सिविल इंजीनियरिंग जो है आरबी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में मोपो राउंड में मिल सकती है। अगर वहीं बात करें आपकी रैंक 15,000 के आसपास है तो आपको इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट आपको मोपअप राउंड में आरबी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में मिल सकती है। अब बात करेंगे नेक्स्ट कॉलेज की, बीएमएस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग। तो इसका हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो 50 एल पी गया था एंड एवरेज की बात करें तो 8 एल पी गया था। अब बात करेंगे कट ऑफ के बारे में, तो अगर आपकी 21,000 कट ऑफ आई है तो आपको biotechnology BMS college of engineering में मोपअप राउंड में मिल सकती है। अगर वहीं बात करें अगर आपकी कट ऑफ अगर आपकी रैंक 25,000 के आसपास आई है तो आपको केमिकल इंजीनियरिंग मोपअप राउंड में मिल जाएगी बीएमएस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में। अगर वहीं बात करें 31,000 के आसपास अगर आपकी रैंक आई है COMEDK में तो आपको सिविल इंजीनियरिंग मोपअप राउंड में बीएमएस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में मिल जाएगी। अगर वहीं बात करें 31,000 के आसपास अगर आपकी रैंक आई तो आपको मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग जो है मोपअप राउंड में मिल जाएगा BMS of college engineering college में। अगर वहीं बात करें अगर आपकी रैंक 12,000 के आसपास आई तो आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो है बीएमएस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में मोपअप राउंड में मिल जाएगा। अब बात करते हैं next college Dayanand Sagar of engineering. तो इसकी प्लेसमेंट की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज आपका 45 एल पी गया था एंड एवरेज की बात करें तो आपका 10 एल पी गया था। अब बात करेंगे राउंड थ्री कट ऑफ के बारे में। अगर आपकी रैंक 26,000 के आसपास है तो आपको aeronautical engineering Dayanand Sagar college of engineering में मोपो राउंड में मिल जाएगी। अगर वहीं बात करें आप, अगर आपकी रैंक 48,000 के आसपास है COMEDK में तो आपको एरो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग जो है राउंड मोपो राउंड में दयानंद सागर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में मिल जाएगी। अब नेक्स्ट बात करेंगे अगर आपकी रैंक 48,800 के आसपास है तो आपको बायोटेक्नोलॉजी मोपो राउंड में मिल जाएगी। अब नेक्स्ट बात करेंगे अगर आपकी रैंक 41,000 में 41,000 के आसपास है तो आपको केमिकल इंजीनियरिंग जो है मोपअप राउंड में मिल जाएगी। अगर वहीं बात करें 60,000 के आसपास अगर आपकी रैंक COMEDK में आई है तो आपको सिविल इंजीनियरिंग जो है दयानंद सागर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में राउंड थर्ड में आपको मिल जाएगी। अब बात करेंगे अगर आपकी रैंक नाइनटीन थाउजेंड के आसपास आई है तो आपको ट्रिपल ई जो है मोपअप राउंड में मिल जाएगी, मोपअप राउंड में मिल जाएगी दयानंद सागर ऑफ इंजीनियरिंग में। अगर हम बात करें, अगर आपको ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास रैंक आई तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग जो है आपको Dayanand Sagar college of engineering में मोपअप राउंड में मिल जाएगी। अगर आपकी वही फोर्टीन थाउजेंड के आसपास रैंक आई COMEDK में तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग आपको मोपअप राउंड में Dayanand Sagar of engineering college में मिल जाएगी। अगर वहीं बात करें, अगर आपकी रैंक फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास आई COMEDK में तो आपको मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंजीनियरिंग आपको मोपअप राउंड में दयानंद सागर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में मिल जाएगी। अगर वहीं बात करें, अगर आपकी रैंक थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास आई है इस बार COMEDK में तो आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग मोपअप राउंड में दयानंद सागर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में मिल जाएगी। अब बात करेंगे नेक्स्ट कॉलेज की, जो आपको M S Ramaiah institute of technology. इसमें हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो फिफ्टी एल पी गया था एंड एवरेज आपका seven point six L P गया था। अब इसमें बात करेंगे राउंड थ्री की कट ऑफ के बारे में। अगर आपकी COMEDK में ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के आसपास रैंक आई है तो आपको राउंड थर्ड में biotechnology M S Ramaiah institute of technology में मिल जाएगी। अगर वहीं अगर आपकी twenty seven thousand four hundred के आसपास आई है तो आपको केमिकल इंजीनियरिंग मोपअप राउंड में M S R I T में मिल जाएगी। अगर वहीं बात करें ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास आई है अगर आप COMEDK में रैंक तो आपको सिविल इंजीनियरिंग जो है M S R I T में मोपअप राउंड में मिल जाएगी। अब बात करेंगे अगर आपकी रैंक फोर्टी ट्वेंटी फोर थाउजेंड के आसपास आई है COMEDK में तो आपको इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग मैनेजमेंट आपको मोपअप राउंड में M S R I T में मिल जाएगी। अगर वहीं बात करें अगर आपकी रैंक थर्टी वन थाउजेंड के आसपास आई है तो आपको मोपअप राउंड में मोपअप राउंड में आपको मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग जो है M S R I T में मिल जाएगी। अब नेक्स्ट बात करेंगे, अगर आपकी रैंक फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास आई तो आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग मोपअप राउंड में आपको M S R I T में मिल जाएगी। अब बात करेंगे नेक्स्ट कॉलेज की, जो है आपका B M S institute of technology management. इसमें हाईएस्ट पैकेज आपका फोर्टी सिक्स एल पी गया था एंड एवरेज की बात करें तो eight point nine L P गया था। इसमें बात करेंगे राउंड थर्ड कट ऑफ के बारे में, तो अगर आपकी रैंक फिफ्टी वन थाउजेंड के आसपास आई है इन COMEDK में तो आपको अगर आप चाहते हो कि बी एम एस में लेना तो आपको सिविल इंजीनियरिंग आपको मोपअप राउंड में मिल जाएगी B M S B M S I T में। अगर वहीं बात करें अगर आपकी ट्वेंटी थाउजेंड रैंक आई है एंड आप ट्रिपल ई के लिए देख रहे हैं बैंगलोर में तो आपको जो है B M S I T में जो है मोपअप राउंड में आपको ट्रिपल ई मिल जाएगी। अगर वहीं आपकी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास रैंक है COMEDK में तो आपको सिविल इंजीनियरिंग मिल जाएगी B M S I T में, आपको वेट करना पड़ेगा मोपअप राउंड में तो उसमें मिल जाएगी।
वहीं नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आपकी रैंक सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास है COMEDK में तो आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग आपको मोपअप राउंड में B M S I T में मिल जाएगा। अगर नेक्स्ट बात करें, अगर आपकी रैंक फोर्टी थाउजेंड प्लस है तो COMEDK में अगर आप B M S I T देख रहे हो तो इसमें आपको जो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो है आपको फोर्टी थाउजेंड पर जो है B M S I T में मोपअप राउंड में मिल जाएगा। अब नेक्स्ट बात करेंगे बैंगलोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, इसकी बात करेंगे प्लेसमेंट के, तो इसमें हाईएस्ट पैकेज आपका थर्टी सेवन एल पी गया था एंड एवरेज की बात करें तो आपका सिक्स एल पी गया था। अब इसमें बात करेंगे राउंड थ्री की कट ऑफ के बारे में। तो अगर आपकी रैंक इसमें सपोज COMEDK में आपका सेवेंटी फाइव थाउजेंड आया है, तो अगर आप देख रहे हैं बी I T में तो आपको सिविल इंजीनियरिंग जो है बी I T में आपको मोप राउंड में मिल सकता है। अगर वहीं आपकी थर्टीन थाउजेंड रैंक आई है तो आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग आपको मोप राउंड में बी I T में मिल सकता है। अगर वहीं आपकी rank twenty three thousand COMEDK में आई तो आपको electro electrical electronics and engineering जो है आपको COMEDK में सॉरी इसमें राउंड थर्ड में आपको बी I T में मिल जाएगा। अगर वहीं रैंक आपकी ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास आई है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग आपको बी I T में मोप राउंड में मिल जाएगा। अगर वहीं आपकी रैंक COMEDK में ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के आसपास आई तो आपको electronics and instrument instrumentation engineering आपको मोप राउंड में बी I T में मिल जाएगा। अब बात करते हैं, अगर आपकी रैंक सेवेंटी सिक्स थाउजेंड आई है तो आप COMEDK में तो आपको mechanical engineering in B I T में आपको राउंड थ्री में मिल जाएगी। अगर बात करेंगे आपकी रैंक टेन थाउजेंड के आसपास आई है तो आपको जो है robotics and artificial intelligence round third में जो है बी I T में मिल जाएगी। अब बात करेंगे अगर आपकी रैंक ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास आई है COMEDK में तो आपको जो है बी I T में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंजीनियरिंग जो है मोप अप राउंड में मिल जाएगी। अब बात करेंगे नेक्स्ट कॉलेज की, जो है आपका Nitte Meenakshi institute of technology. इसमें हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो फोर्टी वन एल पी गया था एंड एवरेज की बात करें तो सेवन एल पी ए। जिसमें राउंड थ्री की कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं तो इसमें बात करेंगे अगर आपकी टेन थाउजेंड के आसपास आई है रैंक तो आप बेंगलोर में अच्छा कॉलेज देख लें तो आप इसमें जा सकते हैं। इसमें आपको टेन थाउजेंड में artificial intelligence and data science जो है आपको राउंड मोप राउंड में मिल जाएगा। अगर वहीं आपकी सेवेंटी टू थाउजेंड रैंक आई तो आपको जो है एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग मोप राउंड में मिल जाएगा। अगर वहीं आपकी टेन थाउजेंड आई है COMEDK में रैंक तो आपको artificial intelligence and machine learning जो है मोप राउंड में मिल जाएगा। अगर वहीं आपकी फोर्टी थाउजेंड के आसपास रैंक आई है COMEDK में तो आपको civil engineering in Nitte Meenakshi institute of technology में मोप राउंड में मिल जाएगा। अगर वहीं आपकी रैंक फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास आई है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग जो है आपको मॉपअप राउंड में मिल जाएगा। अब बात करेंगे अगर आपकी रैंक ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास आई तो आपको electronics and electrical sorry electricals and electronics engineering आपको मॉपअप राउंड में मिल जाएगी। अगर वहीं बात करें अगर आपकी रैंक टेन थाउजेंड आई है तो आपको इंफॉर्मेशन साइंस एंड इंजीनियरिंग जो है आपको मॉपअप राउंड में Nitte Meenakshi institute of technology में मिल जाएगी। अगर बात करें अगर आपकी सिक्सटी सेवन थाउजेंड रैंक आई है COMEDK में तो आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो है मॉपअप राउंड में आपको नीटे में मिल जाएगा। अगर वहीं बात करेंगे अगर आपकी रैंक ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास आई तो आपको जो है बी एल सी आई जो है आपको Nitte Meenakshi institute of technology third round में मिल जाएगा। अब बात करेंगे नेक्स्ट इंस्टीट्यूट की, तो अगला इंस्टीट्यूट है हमारा R S institute of technology. इसमें हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो ट्वेंटी सेवन एल पे गया था एंड एवरेज की बात करें तो आपका फाइव एल पे गया था। तो बात करेंगे कट ऑफ के बारे में, तो इसमें अगर आपकी COMEDK में सेवनटीन थाउजेंड रैंक आई है तो आपको artificial intelligence and data science आपको आर एन एस आई टी में थर्ड राउंड में मिल जाएगा। अगर वहीं बात करेंगे सेवनटीन थाउजेंड के आसपास अगर रैंक आई है तो आपको computer science with data science आपको जो है थर्ड राउंड में आपको R N S I T technology में मिल जाएगा। अब बात करेंगे अगर आपकी रैंक COMEDK में सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास है तो आपको जो है computer science with A I M L मिल जाएगा जो है थर्ड राउंड में। अगर वहीं अगर बात करें अगर आपकी रैंक एलेवन थाउजेंड के आसपास है और आप देख रहे हो कि कंप्यूटर साइंस वाला कॉलेज देख रहे हो तो सबसे best college R N S I T रहेगा। तो आप इसमें जो है मॉप राउंड तक आप वेट कर सकते हो तो आपको सी एस सी मिल सकता है। अब बात करेंगे अगर आपकी रैंक सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास है तो आपको जो है मॉपअप राउंड में साइबर सिक्योरिटी जो है R N S I T में मिल सकती है। अगर वहीं बात करेंगे आपका अगर आप COMEDK में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास रैंक है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग जो है मॉपअप राउंड में मिल जाएगी। अब बात करते हैं अगर आपकी रैंक COMEDK में सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास है तो आपको इंफॉर्मेशन साइंस एंड इंजीनियरिंग जो है मॉपअप राउंड में आर एस। अब बात करते हैं नेक्स्ट कॉलेज की जो है आपका sir M Visvesvaraya institute of technology. तो अगर इसमें बात करेंगे हाईएस्ट पैकेज की तो इसमें आपका थर्टी एल पे गया था एंड एवरेज की बात करें तो आपका फोर एल पे गया था। तो इसमें बात करेंगे राउंड थर्ड की कट ऑफ के बारे में। अगर आपकी COMEDK में ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास रैंक है तो आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग जो है आपको S M B I T में मिल जाएगी राउंड थर्ड में। अगर आपकी रैंक COMEDK में थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास है तो आपको बायोटेक्नोलॉजी मॉपअप राउंड में आपको S M B I T में मिल जाएगा। अगर वहीं बात करें अगर आपकी रैंक एलेवन थाउजेंड के आसपास है तो आपको Computer science engineering with IoT जो है मोपअप राउंड में S M B I T में मिल जाएगा। अगर आपकी रैंक वही सिक्सटी टू थाउजेंड के आसपास है तो आपको सिविल इंजीनियरिंग जो है S M B I T में मोपअप राउंड में मिल जाएगा। अब बात करते हैं अगर आपकी रैंक नाइनटीन थाउजेंड के आसपास है COMEDK में तो आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग जो है मोपअप राउंड में S M B I T में मिल मिल सकता है। अगर वही आपकी रैंक फोर्टी थाउजेंड के आसपास है तो आपको इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंजीनियरिंग जो है मोपअप राउंड में S M B I T में मिल सकता है। अगर आपकी रैंक ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग जो है मोपअप राउंड में S M B I T में मिल सकता है। अगर वही ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास रैंक है तो आपको इंफॉर्मेशन साइंस एंड इंजीनियरिंग जो है मोपअप राउंड में S M B I T में मिल सकता है। अगर वहीं आपकी रैंक सिक्सटी थ्री थाउजेंड के आसपास है तो आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो है राउंड थ्री में S M B I T में मिल सकता है।